नमस्कार दोस्तों, मैं rajnish jhanjhi आ, मैं आज यहाँ पे आया हूँ आपके सामने एक ख़ास मकसद से। आप तो जान ही रहे हैं कि पूरा विश्व जिस तरह से CoronaVirus से जूझ रहा है और हमारा हिंदुस्तान भी अब उसके संक्रमण में है और काफ़ी कैजुअल्टीज़ भी हुई हैं, कुछ लोग मरे भी हैं, दस की संख्या कुछ आ रही है, ख़त्म हो चुके हैं। और चूँकि ये संक्रमण बहुत ज़्यादा है, हम सब इस बात को समझ रहे हैं, तो हम लोगों को बहुत एहतियात रखने की ज़रूरत है। हालांकि गवर्नमेंट बार बार कह रही है आप अपने घरों में रहो, तो आपको रहना है, थोड़ी सी बात मानना है, क्योंकि ये संक्रमण में वैसे तो जैसे दूसरे वायरस होते हैं उसमें जो ताकत होती है उसके हिसाब से इसमें ताकत कम है, बट इसका फैलाव जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से होता है। जो तरीका है इसका फैलने का वो बहुत जल्दी हम सबको संक्रमित करता है और बहुत तेज़ी से फैलता है। तो हम लोगों को बहुत एहतियात रखना है, साफ़ सफाई रखना है, अपने हाथ आप बार बार सभी कहते हैं अपने हाथ धोते रहिए, आप जो है सैनिटाइज़ अपने आप को करते रहिए, जब भी कहीं निकलें तो आप मास्क लगा के निकलिए। देखिए मैंने भी ये मास्क लगाया हुआ है, ये जो है हमेशा इस तरह से मैं अपने आप को कवर्ड करके ही निकलता हूँ, ये मास्क लगा के, और लगातार अपने हाथ धोता रहता हूँ, कहीं भी जाऊँ आऊँ कुछ भी करूँ, और सैनिटाइज़ भी होता रहता हूँ। तो ये जो है एहतियात आप लोगों को रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये संक्रमण बहुत घातक है। आप भी समझ रहे हैं, सब समझदार हैं, अपने बच्चों को भी समझाएं, घर में रहिए, वर्क फ्रॉम होम बोला है जो है उस तरह से मिनिस्ट्री ने, और आप अपने घर से भी काम कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटल होने की कोशिश करिए, आपका जो भी काम हो डिजिटली हो, और अपना विशेष ध्यान रखिए, क्योंकि आपकी थोड़ी सी लापरवाही जो है आपके परिवार के लिए भी नुकसानदेह हो सकती है, क्योंकि आप कहीं से अगर लेके आएंगे तो वो कब आपके परिवार के साथ में वो चीज़ें आपके परिवार को भी संक्रमित करेंगी, आप सोच नहीं सकते, क्योंकि बहुत जल्दी पता भी नहीं लगता। धीरे से जब खांसी बुखार ये सब चालू होता है तब इंसान को समझ में आता है कि उसके साथ कुछ गड़बड़ है। तो हमारे पीएम साहब ने भी कह दिया कि इक्कीस दिन का लॉकडाउन पूरा India को किया है उन्होंने, तो हम लोगों को उस चीज़ का पालन करना चाहिए। और ये पालन सिर्फ दूसरों के लिए नहीं है, ये आपके खुद के लिए है, क्योंकि इसमें आपकी सुरक्षा जुड़ी है, आपका स्वास्थ्य जुड़ा है, आपके परिवार का जुड़ा हुआ है, क्योंकि आपकी कितनी अहमियत है, एक इंसान की कितनी अहमियत होती है एक परिवार में, ये वो परिवार ही जानता है। आपका परिवार से आपके परिवार की रोज़ी रोटी आपसे जुड़ी होती है, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे उत्तरदायित्व होते हैं, जिम्मेदारियां होती हैं जो आपको निभानी होती है, और अगर आप रहेंगे तभी निभा पाएंगे। तो बहुत गंभीरता से इस बात को ले। हम अभी तो सिनेमा इंडस्ट्री भी टोटल लॉकडाउन है, बंद हो चुकी है, तो कोई उस तरह की दिक्कत नहीं है। मैं भी जो है उसी का पालन करता हूँ और अपने घर में ही रहता हूँ जब तक बहुत ज़रूरी ना हो, जैसे हमको कार्यालय के काम से जाना आना पड़ता है तो वो भी एक तरह से राष्ट्र सेवा है, क्योंकि हम अगर काम नहीं करेंगे तो पूरा देश ही अगर आर्थिक नुकसान में, भारी आर्थिक नुकसान में पड़ जाएगा। तो हमारी छोटी-छोटी भूमिका जो हम लोग निभाते हैं, अपने तरीके से निभा रहे हैं, पर ये हमारी कहीं ना कहीं एक <clears throat> मजबूरी भी है, क्योंकि काम करना भी ज़रूरी है। पर हाल फ़िलहाल जब तक आपको, आपके साथ कोई बहुत ही इमरजेंसी, बहुत ही बड़ी कोई मजबूरी ना हो, तब तक आप बिल्कुल भी घरों से बाहर ना निकलें और ऑथेंटिक कोई बात हो तभी आप बाहर आएँ, ये आपसे रिक्वेस्ट है। और <clears throat> हाथ बार बार मैं कहता हूँ, घर के जो बर्तन भी हैं वो भी धो के इस्तेमाल करें, साफ़ सफाई का बहुत ध्यान रखें, सैनिटाइज़ बराबर होते रहें, अपने पास स्टॉक रखिए सैनिटाइज़, हालांकि मेडिकल तो खुले हैं, सैनिटाइज़र का स्टॉक आप रख सकते हैं, ले सकते हैं। हैंड वॉश करिए, सैनिटाइज़ होइए, साफ़ सफाई रखिए और इस देश को भी सुरक्षित रखिए, अपने परिवार को सुरक्षित रखिए, अपने आप को सुरक्षित रखिए और जो है इस नियम का गंभीरता से पालन करें, क्योंकि स्वास्थ्य सबसे बड़ी चीज़ है। और CoronaVirus फैलने के मामले में बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। अगर ये अगर आपके मोहल्ले में भी किसी को होता है, जैसे बाहर से लोग आ रहे हैं, हमने भी देखा अभी, जैसे मैं भिलाई में मैं रहता हूँ और भिलाई में कुछ लोग बाहर से आ रहे हैं, तो अभी उनको भी जो है आइसोलेशन में रखा गया है। तो कहीं ना कहीं एक भय का वातावरण तो बना है और भय का वातावरण बना है, पर इसमें हम तभी जीत पाएंगे जब हम इसमें एकदम नियम से साथ में रहेंगे और इसका पालन करेंगे। तो आपसे हाथ जोड़कर मेरी रिक्वेस्ट है कि आप सभी अपने घरों में रहें और इसका पालन करें। आ, जो वर्किंग लोग हैं जिनको काम में जाना बहुत ज़रूरी है, है वो वो तो जाएंगे ही, पर वो जब भी अपने वर्क प्लेस में जाएं वो भी थोड़ा मास्क वगैरह लगा के रखें। और जिनकी पब्लिक डीलिंग है, पब्लिक के साथ में जिनका जो है वास्ता होता है, तो वो लोग भी थोड़ा सा और ज़्यादा केयर करें। हर थोड़ी थोड़ी देर में, आधे आधे घंटे में, पंद्रह बीस मिनट में जब आपको थोड़ा सा भी महसूस होता है कि अभी आपने यहाँ टच किया, वहाँ टच किया, थोड़ा सा हाथ धो लीजिए, आप साबुन वाबुन से हाथ धो लीजिए, सैनिटाइज़ कर लीजिए अपने आप को और मेंटेन करिए, तभी हम लोग बच पाएंगे। हम लोगों को कोरोना से जीतना है और हमारा देश अभी तक इस मामले में बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहा है। हम लोगों ने काफ़ी हमारी जो नीतियाँ सरकार की हैं उसके हिसाब से हम लोगों ने काफ़ी बेहतर तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं। तो ये सब आपके साथ सही हो रहा है। तो आगे भी आप लोग जो है इक्कीस दिन पूरा संयम के साथ में लॉकडाउन होइए, क्योंकि इसको फैलने से रोकना बहुत ज़रूरी है। कोरोना से हमें जीतना है। जय हिंद, नमस्कार, जय छत्तीसगढ़।